आज मैं बनाने जा रही हूँ शादियों में बनने वाली हलवाई स्टाइल mixed veg की recipe, जिसे बहुत आसानी से हम लोग बनाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की recipe. इसे बनाने के लिए मैं यहाँ पे एक कढ़ाई गरम की हूँ। कढ़ाई में डाल देंगे तीन छोटी चम्मच सरसों का तेल। मैं यहाँ पे सरसों तेल यूज़ कर रही हूँ, आप कोई भी कुकिंग oil यूज़ कर सकते हैं। तेल के गर्म होते ही इसमें डाल देंगे एक आलू, जिसको मैंने इस तरह से छोटे टुकड़े में कट करके रखा है। आलू को सावधानी से डालें ताकि तेल का छींटा नहीं आए। इस तरह से कवर कर दें और गैस का फ्लेम को थोड़ा सा हाई कर दें।
फिर इसमें डाल देंगे आधी छोटी चम्मच नमक। नमक को डाल के तुरंत कवर करें ताकि तेल का छींटा नहीं आए। थोड़ा देर जब पानी ख़त्म हो जाएगा तब हम लोग इसको इस तरह से मिक्स कर देंगे और मिक्स करके कवर करेंगे। कवर करके तीन से चार मिनट इसको पका लेंगे। तीन चार मिनट बाद पैन का ढक्कन हटाएंगे और ये देखिए आलूओं का कलर भी चेंज हो गया है और हल्का सा सॉफ्ट भी हो गया है, मतलब कि 50% कुक हो गया है। अब हम लोग इसमें बाकी की सब्जियां ऐड करेंगे। सब्जियों में मैं यहाँ पे ली हूँ आधा कप बीन्स, जिसको मैंने इस तरह से कट कर लिया है, आधा फूल गोभी, एक capsicum और एक गाजर। capsicum को छोड़ के बाकी सब्जियों को यहाँ पे ऐड करेंगे, क्योंकि capsicum तुरंत पक जाती है और बाकी सब्जियों में थोड़ा टाइम लगेगा। तो पहले हम लोग इन सारी चीज़ों को ऐड करेंगे और ऐड करके इसको मिक्स करके कवर करेंगे और कवर करके सात से आठ मिनट तक पका लेंगे, या फिर तब तक पकाएंगे जब तक कि गोभी, गाजर, बीन्स ये सब सॉफ्ट ना हो जाए। तो ये देखिए मैं मिक्स करके इसको कवर कर दी और सात से आठ मिनट इसको पका लेंगे। बीच बीच में चला देंगे ताकि नीचे से जले नहीं। तो ये देखिए सब्जियां हम लोग का जो है वो सेवेंटी परसेंट तक कुक हो गया है। अब हम लोग इसमें ऐड करेंगे capsicum, जो कि हमने पहले से कट करके रखा है। capsicum को ऐड करके इसको मिक्स करेंगे और मिक्स करके तकरीबन दो से तीन मिनट तक पका लेंगे, क्योंकि capsicum को पकने में बिल्कुल भी ज़्यादा समय नहीं लगता है, इसलिए हम लोग इसको दो से तीन मिनट तक कवर करके पका लेंगे। दो तीन मिनट बाद पैन का ढक्कन हटा के इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और ये हम लोग का जो सब्जियां हैं वो पक गया है अच्छे से, मतलब कि अस्सी परसेंट तक कुक हो गया है। ये देखिए इसमें हम लोग अब ऐड करेंगे एक प्याज, जिसको मैंने इस तरह से स्क्वायर शेप में कट कर लिया है। इसको आप ज़रूर से ऐड करें, इससे आपका जो सब्जी का टेस्ट है वो दुगनी हो जाएगी। तो प्याज को मिक्स करके दो से तीन मिनट तक हम लोग पका लेंगे ताकि प्याज हल्का सा सॉफ्ट हो जाए। प्याज के सॉफ्ट होते ही हम लोग इस सारी सब्जियों को एक प्लेट में निकाल लेंगे। उसके बाद हम लोग चलेंगे नेक्स्ट प्रोसेस में। तो ये देखिए सब्जियों को मैं निकाल ले रही हूँ। सेम कढ़ाई में हम लोग sabji बनाएंगे। तो ये देखिए मैं इसी कढ़ाई में डाल दे रही हूँ दो छोटी चम्मच तेल और तेल के गर्म होते ही इसमें कुछ खड़े मसाले ऐड करेंगे। तो मैं यहाँ पे डाल रही हूँ एक इंच दालचीनी का टुकड़ा, एक तेज़पत्ता जिसको मैंने इस तरह से तोड़ लिया है, साथ ही डाल देंगे दो हरी इलायची, फिर इसमें डाल देंगे थोड़ा सा जावित्री, एक छोटी चम्मच जीरा। इन सारी चीज़ों को थोड़ा देर के लिए पका लेंगे ताकि जीरा जो है वो चटकने लगे अच्छे से। जीरा जब अच्छे से चटकने लगे तब हम लोग इसमें डाल देंगे प्याज। तो मैं यहाँ पे दो बड़ा साइज़ का प्याज को इस तरह से बारीक काट के ले ली हूँ। प्याज को डालने के बाद अच्छे से मिक्स करेंगे और तब तक पकाएंगे जब तक कि प्याज का कलर जो है वो चेंज ना होने लगे, मतलब कि गोल्डन कलर का ना हो जाए, तब तक हम लोग प्याज को पकाना है। तीन चार मिनट बाद देखेंगे कि हम लोग का जो प्याज है उसका कलर चेंज हो गया है, अच्छी सी खुशबू भी आ रही है। अब हम लोग इसमें डाल देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। तो मैं यहाँ पे दो छोटी चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल रही हूँ। अदरक लहसुन को मैं फ्रेश ग्राइंड करके ले ली हूँ, आप चाहे तो पैकेट का भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए मैं अदरक लहसुन को भी मिक्स करते हुए तकरीबन एक से दो मिनट भून ले रही हूँ।
तो दो तीन मिनट बाद देखेंगे कि हम लोग का जो अदरक लहसुन है वो भून गया है। अब हम लोग इसमें डाल देंगे टमाटर। तो मैं यहाँ पे तीन टमाटर को इस तरह से बारीक काट के ले ली हूँ। टमाटर को ऐड करने के बाद इसमें डाल देंगे थोड़ा सा नमक ताकि टमाटर जल्दी से पक जाए और इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सारी चीज़ों को मिक्स कर लेने के बाद इसको कवर करेंगे और कवर करके पाँच मिनट तक पका लेंगे या फिर तब तक पकाएँगे जब तक कि टमाटर अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए। तो पाँच मिनट बाद पैन का ढक्कन हटाएँगे और ये देखिए हम लोग का जो टमाटर है वो पहले से काफ़ी सॉफ्ट हो गया है, अच्छे से कुक हो गया है। अब हम लोग इन सारी चीज़ों को मिक्स करेंगे। अब इसमें से आधा मसाला हम लोग एक साइड में निकाल लेंगे क्योंकि हमें इसको हलवाई स्टाइल बनाना है तो आधा मसाला निकाल के हम लोग इसको ग्राइंड करेंगे ताकि हम लोग का सब्जी में एक रिचनेस आए और बहुत ही टेस्टी बने। तो ये देखिए आधा मसाला निकाल ली हूँ। अब इसको ठंडा करके पीसेंगे। तो अब एक ग्राइंडिंग जार ले लेंगे और इसमें ऐड करेंगे जो मसाला हमने निकाल के रखा है उसको। ग्रेवी में अच्छा टेक्सचर के लिए मैं यहाँ पे दो चम्मच मगज डाल रही हूँ। आप यहाँ पे सात से आठ काजू का भी ऐड कर सकते हैं। थोड़ा सा पानी डाल के इसको पीस लेंगे और ये जो मसाला पेस्ट है वो बन के तैयार है। अब हम लोग चलेंगे नेक्स्ट प्रोसेस में। तो हमने जो कढ़ाई में मसाला थोड़ा सा छोड़ा था उसको अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम लोग इसमें सूखे मसाले ऐड करेंगे। तो मैं यहाँ पे डाल रही हूँ आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर, एक छोटी चम्मच गरम मसाला का पाउडर, एक चौथाई छोटी चम्मच तीखी वाली लाल मिर्च का पाउडर और एक छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि मसाला नीचे से जले नहीं। तकरीबन एक मिनट तक हमें मसालों को भून लेना है। एक मिनट बाद देखेंगे कि हम लोग का जो मसाला है उसमें से अच्छी खुशबू आ रही है, अच्छे से मसाला भून गया है। अब हम लोग इसमें दो छोटी चम्मच पानी ऐड करेंगे ताकि मसाला नीचे से जले नहीं और इसको अच्छे से हम मिक्स करेंगे और मिक्स करके तकरीबन एक मिनट और भून लेंगे। जैसे ही मसाला अच्छे से भून जाएगा तब हम लोग इसमें डाल देंगे पेस्ट किया हुआ मसाला, जिसमें हमने मगज़ डाल के पेस्ट किया था।
मसाला पेस्ट को ऐड करने के बाद मसालों के साथ इस पेस्ट को अच्छे से पहले मिक्स कर लेंगे।
ग्राइंडिंग जार में जो मसाला लगा हुआ था उसमें थोड़ा पानी ऐड करके मैं इसमें डाल दे रही हूँ ताकि मसाला वेस्ट ना हो। और इन सारी चीज़ों को पहले अच्छे से मिक्स करेंगे और मिक्स करके बीच बीच में चलाते हुए सात से आठ मिनट तक पका लेंगे ताकि मसाला अच्छे से भून जाए। जितना अच्छा आप मसाला को भूनेंगे उतना ही अच्छा आपकी सब्जी बनेगी। तो इस तरह से मिक्स करते हुए हमें इसको भून लेना है। तो ये देखिए, ये जो मसाला है वो भून गया है, अच्छे से कुक हो गया है। अब हम लोग इसमें ऐड करेंगे सब्जियां जो हमने फ्राई करके रखी। सब्जियों को ऐड करने के बाद इसमें डाल देंगे एक टमाटर, जिसको मैंने इस तरह से स्क्वायर में काटा है। फिर इसमें ऐड करेंगे 100 ग्राम के करीब पनीर। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से हल्के हाथों से मिक्स करेंगे ताकि पनीर भी टूटे नहीं और सब्जियां भी टूटे नहीं। इसमें स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। नमक पहले भी हमने ऐड किया है, इसलिए सावधानी से डालें। नमक को डालने के बाद इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे और मिक्स करके हम लोग इसको कुक करेंगे। तो मसालों के साथ सब्जियों को तकरीबन तीन मिनट तक मैंने अच्छे से कुक कर लिया है। अब हम लोग इसमें ऐड करेंगे पानी ताकि सब्जियां का जो थोड़ा बहुत कसर है पकने का वो अच्छे से पक जाए। तो यहाँ पे मैं डाल रही हूँ एक कप के करीब पानी और पानी को डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और मिक्स करके इसको कवर करेंगे और कवर करके तकरीबन तीन से चार मिनट तक पका लेंगे।
तो ये देखिए मैं इसको मिक्स कर ली हूँ। अब इसको कवर करके तीन मिनट तक पका लेंगे। तीन चार मिनट बाद पैन का ढक्कन हटाएँगे और ये देखिए हम लोग का जो सब्जियाँ हैं और पहले से काफ़ी कुक हो गई है, लेकिन इसका जो पानी है वो बहुत ज़्यादा है। तो पानी को हमें रिड्यूस कर लेना है ताकि अच्छा सा टेस्ट आए सब्जी का। तो सब्जियों को मैं अच्छे से कुक करके पानी उसका रिड्यूस कर ली हूँ। लास्ट में इसमें डाल देंगे थोड़ा सा धनिया पत्ता और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। तो ये हम लोग का जो सब्जी है वो बन के तैयार है। तो अब हम लोग इसको सर्व करेंगे। तो सर्व करने के लिए एक सर्विंग प्लेट में इसको निकाल लेंगे। और ये हम लोग का जो बहुत ही टेस्टी शादियों वाली mixed veg की recipe बनके तैयार है। आप इस recipe को एक बार ट्राई करें और ट्राई करने के बाद अगर अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें।